ये तस्वीरें देश की राजधानी Delhi की हैं, जहां चारों तरफ पानी ही पानी है। मूसलाधार बारिश से Delhi पानी में तैरने लगी है। जगह-जगह पानी भर गया है, ट्रैफिक प्रभावित हो गया है। बारिश ने ऐसा कहर ढाया कि एक महिला और एक बच्चे की मौत भी हो गई है, जबकि दो अन्य लोग घायल हो गए हैं। भारी बारिश के चलते Delhi में 3 मकान भी गिर गए। सूचना मिलते ही आला अधिकारी मौके पर पहुंच गए। रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है, जिसकी तस्वीरें आप देख रहे हैं। मौसम विभाग ने आज भी Delhi समेत उत्तर भारत के कई इलाकों में भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है। Delhi में सभी स्कूल 1 अगस्त को बंद रहेंगे। Delhi एनसीआर में भारी बारिश की आशंका है। Delhi में बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है। Delhi पुलिस ने ट्रैफिक एडवाइजरी भी जारी की है। आईएमडी की माने तो उत्तर भारत में अभी बारिश से राहत नहीं मिलेगी। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में 1 अगस्त को अलग-अलग स्थानों पर भारी बारिश की संभावना है। मौसम विज्ञान विभाग ने 2 अगस्त तक प्रदेश में भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है। लखनऊ में बुधवार 2 घंटे की मूसलाधार बारिश से शहर के कई स्थानों समेत राज्य विधान भवन में भी जल जमाव की स्थिति उत्पन्न हो गई। उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में बारिश से जुड़ी घटनाओं समेत विभिन्न आपदाओं में 15 लोगों की मौत हो गई है। उत्तराखंड के कई हिस्सों में भारी बारिश से हाहाकार मचा है। मंदाकिनी नदी का जलस्तर बढ़ गया है। बताया जा रहा है कि केदारनाथ में बादल फटने की संभावना है। वहीं मौसम विभाग ने उत्तराखंड में बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं हिमाचल प्रदेश में 1 अगस्त को भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने गुरुवार से राज्य के अलग-अलग स्थानों पर भारी बारिश के लिए येलो अलर्ट भी जारी किया है। राज्य में बारिश का दौर 6 अगस्त तक जारी रहने का अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार मध्य महाराष्ट्र और पूर्वी मध्य प्रदेश में अगले 2 दिनों तक भारी बारिश की संभावना जताई गई है। असम, मेघालय, मणिपुर और मिजोरम में 1 अगस्त को भारी बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग की माने तो 3 अगस्त 2024 तक गुजरात के कई क्षेत्रों में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार हरियाणा, चंडीगढ़ और पंजाब के अलग-अलग स्थानों पर 1 और 2 अगस्त को भारी बारिश की संभावना है। छत्तीसगढ़ में 2 अगस्त तक भारी बारिश होने की संभावना है, जिसको लेकर मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है।
फिलहाल कैसी लगी आपको हमारी ये खबर, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहिए r bharat original के साथ।